CM योगी ने बनाया धाकड प्लान 2026 तक बंद हो जाएगी विपक्ष की दुकान UP में होने वाली है रोजगार की बारिश योगी बाबा करेंगे पूरी सभी युवाओं की ख्वाहिश बुल्डोजर बाबा को मिला रतन डाटा का साथ योगी राज में होगा चपपर फाड विकास रतन डाटा को CM योगी का पैगान UP को दिल दिया है अब दिलो जान से रोजगार की बारी है योगी बाबा ने किया UP में खेला जब इदर सुप्रीम कोर्ट में बुल्डोजर के खिलाफ दलीलें पेश की जा रही थी तब योगी का पूरा ध्यान रतन डाटा के साथ मुलाकात की ओर चल रहा था दुनिया इसी में उलजी रहे गई और योगी बाबा ने खेल दिया मास्टर स्ट्रोक UP में इस समय योगी के विकास मॉडल की तैयारी हो चुकी है अब बस उसे साकार करने से एक कदम की दूरी है UP के लिए इस समय रतन डाटा का साथ मिलना बहुत जरूरी है क्योंकि UP का विकास मॉडल रतन डाटा जैसा देशबक बिजनेसमैन ही पूरा कर सकता है पिछले मैने ही योगी आदितिनात ने पॉलेंड की एक कंपनी को उननाव में फैक्टरी लगाने का न्योता दिया था इस मामले को लेकर डील भी सैन की जा चुकी है योगी जी के इस फैसले से रतन डाटा बहुत प्रभावित हुए है और ऐसी खबर आ रही है कि वो यूपी में बिजनेस बढ़ाना चा रहे हैं जी हां आपने सही सुना रतन टाटा जी का यूपी के साथ दिल का रिश्ता है 9 साल पहले खुद रतन टाटा ने ये बात कही थी कि यूपी के साथ मेरा दिल का रिश्ता है मैं यूपी को दिल दे चुका हूँ वहीं यूपी के CM योगी आदितिनाथ का कहना है कि अब यूपी में दिलो जान से रोजगार पैदा करने की बारी आ गई है इसके लिए उन्हें रतन टाटा का साथ चाहिए तब ही वो जल्द से जल्द उत्तर प्रदेश को पूरे भारत का नंबर वन राज्य बना पाएंगे मुख्य मंतरी बनने के बाद योगी आदितिनाथ के कामकाज ने जिस यूपी मॉडल को खड़ा किया उसके चर्चा अब उस तरह से होती है जैसे साल 2014 के पहले बीजेपी शासित राजियों के मुख्य मंतरी और पार्टी के कारेकरता नरिंद्र मोदी के गुजरात मॉडल का जिकर करते थे राजनीतिक विशलेशकों की राय है कि उत्तर प्रदेश में भारतिय जंता पार्टी को चुनाव दर चुनाव मिलने वाली काम्याभी की वज़ा से हर तरफ योगी आदितिनाथ के यूपी मॉडल की बात हो रही है योगी सरकार ने अपना तीसरा ग्राउंड ब्रेकिंग समारो पीम मोदी और भारत के प्रतिष्टित उध्यमियों की उपस्थिती में किया था जिसमें उत्तर प्रदेश में 80,224 करोड रुपे की 1,406 परियोजनाओं को धरातल पर उतारा गया ये परियोजनाए ना केवल NCR क्षेतर में केंद्रित है योगी राज में UP देश के लिए एक प्रमुक रक्षा गल्यारा बनने के लिए तयार है IIT कानपूर Research and Technology Park ने UP Express Way ओध्योगिक विकास प्राधिकरन UPEIDA के साथ UP Defense Industrial Corridor UPDIC के तहत R&D गती विदियों में तेजी लाने और रक्षा कंपनियों को उत्तर प्रदेश में आकरशित करने के लिए एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये है योगी सरकार निवेश के लिए पैसा जुटाने के लिए कंपनियों का हाथ थाम रही है UPEIDA ने Defense Industrial Corridor में इकाईयां स्थापित करने के चुक निवेशकों को वित्तिय सहायता प्रदान करने के लिए तीन प्रमुक राश्च्र कृत बैंकों और भारतिय लगू उद्योक विगास बैंक SIDBI के साथ एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये है नतीजतन अदानी Defense and Aerospace कानपूर में दक्षिन एशिया का सबसे बड़ा एकिकरित गोला बारुद निर्मान परिसर स्थापित करने के लिए पूरी तरह तयार है